हलो फ्रेंज, वेलकम बैक टू दैनिक पोर्टल फ्रेंज, बाइपर्टाइट सेटलमेंट 11th November 2020 को आज साइन हो गया है इसकी सारी डिटेल्स मैं आपको आज छेर करने वाला हूँ आप सभी ने वो जो BPS डॉक्यूमेंट है वो देख लिया होगा मैं आपको इस वीडियो में एक-एक पॉइंट की डिटेल्ल इंफर्मेशन बताने वाला हूँ कि ये चीज क्या होती है, कैसे मिलती है साथ ही दैनिक पोर्टल चैनल ने जो काफी पहले हाउस रेंट रिइंबर्समेंट वाली बात कही थी वो बात भी इस बार बाइपर्टाइट डॉक्यूमेंट में आ गई है ग्रॉस सेलेरी पे जो बेनिफिट मिलने वाला है एक्चुल वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपकी जो एक्जिस्टिंग बेसिक है अब आपकी नई बेसिक पे और नई ग्रॉस सेलेरी क्या होगी और उस पे आपको कितना पर्टसंट इंक्रीज मिल रहा है और साथ ही जो दूसरे इंपॉर्टेंट डेवलेपमेंट है कि सब स्टाफ को भी CIV वाला बेनिफिट यानि वन प्लस टू टोटल तीन इंक्रीमेंट्स देने की बात हो गई है चलिए वीडियो स्टाट करते हैं आज दो 9 और 10 नवंबर को काफी मिटिंग्स हुई और फाइनली 11 नवंबर को बाइपटाई डॉक्यमेंट साइन हुआ यह उस से रिलेटेड आफ पिच्चर स्क्रीन पे देख सकते हैं डॉक्यमेंट में जो भी इन्फॉर्मेशन दी गई है वो मैं आपके साथ अब स्टाट करने वाला हूँ यह वो पेज नवंबर वन है जो आज 11 नवंबर 2020 को चारो जो वर्कमें यूनियन है बेफी के अलावा उन्होंने इशू किया है और इसमें सारी इन्फॉर्मेशन बताई गई है आप चाहे तो यह डॉक्यमेंट भी रिट कर सकते हैं और लास्ट में उसको मैंने धंग से एक-एक पॉइंट को एक्स्प्लेइन भी कर रखा है यह पेज टू है आप वीडियो पॉस करके इसकी डिटेल्स को रीट कर सकते है इसमें लगबग-लगबग सारे पॉइंट कवर्ड हो गए है अच्छी बात यह है कि हाउसरेंट रिइंबरस्मेंट की इस बार स्टार्ट कर दी गई है बैंक स्टाफ के लिए और यह लास्ट पेज है पेज नमबर फिफ्ट जिस पे कुछ डिसिप्लिनरी एक्षन और प्रोसीजर्स में जो रिवाईस जो रिविजन किये गए है उसे इसमें बताया गया है तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ग्रॉस सेलेरी से रिलेटेड ग्रॉस सेलेरी आप अभी आप जो स्क्रीन पे देख पा रहे हैं वो बैंक कलर की है यह 10th बाइपरटाइट सेटल्मेंट के हिसाब से आपकी बेसिक पे है और 10 बाइपरटाइट के हिसाब से जो आपकी बेसिक पे चेक कर सकते है और आपकी जो अब नई ग्रॉस सेलेरी होगी जिसमें सब स्पेशल अलाउंस जो 16.4% है ट्रांसपोर अलाउंस उसके ओपर डिये सारी चीज़ेस में एड कर दी गई है और लास्ट कॉलम है कि आपको परसंटेज का बेनिफिट कितना मिला तो आप देख सकते हैं कि फर्स स्टेज वैसे तो जो बैंकलर की एंटरी स्केल होती है वो थर्ड स्टेज होती है यानि दो एडवांस इंक्रिमेंट मिलते हैं ग्रेजुएशन के तो 15.6% का ग्रॉस सेलेरी पे एज ओन नेवेंबर 2020 को एक कमपैरिशन है आपको 15% ग्रॉस सेलेरी पे बेनिफिट देखने को मिल रहा है सीधा सीधा इसके बाद में जो इनकी बेसिक पे 7th स्टेज से 13th स्टेज तक है वो अपनी existing basic पे यहाँ चेक कर सकते हैं और revised basic पे आप यहाँ देख सकते हैं प्लस आपकी जो revised gross salary है वो आप इस वाले कॉलम में देख सकते हैं लगबग लगबग सभी stages पे 15% का gross salary पे जम्प देखने को मिला है इसके बाद में जो last 14th stage से 20th stage है इसके बाद में stagnation आ जाता है तो उसकी gross salary pre और post by per type डोनों आप स्क्रीन पे देख सकते हैं प्लस जो percentage का change आएगा gross salary में वो भी आप इस स्क्रीन पे देख सकते हैं जैसे जैसे आपकी pay scale बढ़ती जारी है वैसे वैसे gross पे जो benefit मिलता जारा है वो percentage कहीं न कहीं less than 15% हो गया है तो friends ये information थी bank clerk की नई gross salary के उपर इसके बाद में bank sub staff की भी बात कर लेते हैं bank sub staff की जो 10th by per type settlement के साब से basic पे है वो ये second number का column है जिसमें basic पे 9560 से start हो रही है और gross salary का column number 3 है gross salary इसके बाद में 11th by per type settlement से related जो आपकी revised basic पे और जो revised gross salary है उसको भी मैंने mention कर दिया है और percentage increase को भी मैंने इसके अंदर inform कर दिया है यहाँ भी लगबग 15% का gross salary में benefit jump देखने को मिल रहा है आप video post करके अपनी basic पे के हिसाब से gross salary चेक कर सकते हैं उसके बाद में 7th stage से 13th stage तक की जिसकी basic पे है वो अपनी basic पे और नई gross salary इस screen पे देख सकते हैं इसके बाद में जो 14th stage से लेके 20th stage तक होता है जिसकी basic पे जो भी है आपकी जो भी staff की जो basic पे है उसके साब से आप अपनी basic पे और gross salary इस screen पे देख सकते हैं 15% के आसपास एक average bank club, bank service staff को gross salary पे benefit देखने को मिला है Friends अब बात करते हैं दूसरे features के बारे में जो की by-partite document में बताया गया है सबसे पहले कि जो wage bill है उसमें 3,385 crores bank workman staff को मिला है total जो 15% था 7,898 crores उसमें workman staff का अलग portion है, officers का अलग portion है इसके अलावा जिन banks पे applicable है उसकी information दी गई है 12 जो public sector banks है उसकी इसकी information है plus private banks, 10 private banks है और 7 foreign banks है periodicity आपको पता ही है November 2017 से start हो रहा है unique इस चीज में यह है कि first time कि HRA आपकी भले आपकी posting कहीं पर भी हो आप सबकी अगर basic पे same है तो आपकी gross salary सबकी same होगी except जिसका जो hill allowance जिनको मिलता है जो north east allowance मिलता है वो अलग है बाकि एक uniform salary होगी all over India क्योंकि HRA की अलग-अलग categories को हटा दिया गया है इसके अलबा pay scales की information मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ जो revise pay scales है उसकी information आपके सामने screen पर है जो 10 private banks है वो ये है और जो 10 जो 7 foreign banks है जो इसके अंदर covered है जो bank clerk जो इनके designated है वो इसमें covered है वो banks की information आपके सामने है revise pay scales की information में पहले भी दे चुका हूँ आप screen पर देख सकते हैं bank clerk की starting basic है वो अब होगी 70,900 प्लस 2,000 का increment यानी 19,900 ये एक bank clerk की starting basic पे होगी इसके लावा bank sub staff की starting basic पे होगी 14,500 रुपीज stagnation increments में एक increment add किया गया है हर दो साल में एक stagnation increment मिलेगा यानी जब आप अपने 20th stage पे पहुँच जाएंगे सारे increments ले लेंगे तो उसके बाद हर दो साल में आपको अपना last drawn increment का एक increment मिलेगा अगर कोई 24 years की age में bank clerk बनता है, bank join करता है प्लस GIB, CIB भी कर लेता है तो around 40, जो 40 साल का हो जाता है तब वो stagnation पे पहुँच जाता है इसमें GIB, CIB के 3 increment set कर लिए गया है और माना गया है कि वो 24 years की age में bank join कर लेता है तो उसके बाद अभी भी remaining 20 years की service है जिसमें वो 18 साल में 9 increment ले सकता है यानि एक increment जो बड़ा है उसका benefit काफी लोगों को मिल सकता है अगर वो bank clerk में ही रहते हैं और officer में promotion नहीं लेते हैं तो इसके अलावा special pay को revise कर दिया गया है clerical staff के लिए और subordinate staff के लिए भी ये special pay designated special pay होती है यानि जिसका जैसा designation होता है उसको उस हिसाब से special pay मिलती है इसका revision भी बिलकुल उसी तरह से किया गया है उसी formula से किया गया है जिस formula से basic pay को revise किया गया है यानि उसके अंदर वही DA merger और वही load factor यानि जो multiplying factor है वो कहीं न कहीं around 1.52 है जो basic pay को जिस हिसाब से revise किया गया है और special pay को भी उसी हिसाब से revise किया गया है यह bankler का है और उसके बाद इस subordinate staff का है special pay पर dareness allowance भी दिया जाता है तो आपको जो अभी special पर मिलता है उसकी revised special पर आप screen पर देख सकते है इसके बाद में जो senior staff होता है जिने stagnation increments मिलते है उनके अलग से दो और allowances मिलते है एक तो PQP जो qualification, professional qualification पर है और एक fixed personal पर जो stagnation पर आने पर मिलता है उसको भी revise कर दिया गया है आप screen पर जो existing PQP है वो आप देख सकते है यह है और उसके बाद में जो 11 BPS का जो information है वो यहां right वाले column में आप अपनी compare कर सकते है इसके उपर आप अपना dearness allowance भी add कर सकते है और अपनी gross salary के अंदर यह वाला component add कर सकते है इसके बाद में जो fixed personal पर है उसमें भी दो category होती है अगर जिस staff को bank accommodation मिलता है उसका अलग component होता है और जहां bank accommodation provide नहीं होता है उसका अलग component होता है जहां bank accommodation नहीं मिलता है वहां fixed personal पर थोड़ा जादा मिलता है अब यह 0.07% per slab of 4 points over 6352 points यानि इसके ओपर जितना भी DA बढ़ेगा अब उसे 4 points का 0.07% के साब से एक slab बनेगा इन्होंने DNS allowance की जो revised percentage है वो भी बता दी गई है कि November 2017 को जो DA revise हो गया वो अब 2.66% हो गया और अब जो November 2020 को जो DNS allowance है वो 23.8% हो गया है इसके अलाबा special allowance भी 7.75% से 16.4% बढ़ा दिया गया है और उसमें dearness allowance भी दिया जाएगा transport allowance जो पहले 4.25 रुपीज था without DA उसे बढ़ा कर 600 रुपीज प्लस dearness allowance भी उसमें दिया जाएगा यह benefit 11 BPS में मिलने वाला है house rent allowance में एक बहुत अच्छा improvement हुआ है सबसे ज़्यदा benefit जो मुझे दिखा वो एक house rent allowance में दिखा कि एक तो इन्होंने category खतम कर दी तो जिने 7.5% का HR मिलता था अब उन्हें भी 10.25% का HR मिलेगा तो वहाँ यह लगबग लगबग जो 3% का एक gap है वो एक अच्छा उन्हें benefit दे सकता है uniform rate कर दी गई है 10.25% all over India इसमें एक अच्छी बात यह है कि अगर किसी bank staff का यानि clerk हो या sub staff हो अगर management उनका transfer करता है एक center से दूसरे center में उनको भेजता है तो उनके पास में 10.25% HR की वज़ाए 11% HR लेने को option है या फिर जो HR उन्हें मिलता है उसका 1.500% वो rent reimbursement ले सकते है कैसे मैं समझाता हूँ कि जैसे मान लीजिए किसी की basic pay 20,000 है यानि जैसे starting basic pay वैसे 19,900 है मैंने calculation के लिए माना है कि जैसे मान लीजिए किसी की basic pay 20,000 है तो अभी वो जिस भी center पे होगा उसे 10.25% के हिसाब से HR मिलेगा 2050 रुपीज अगर उसका transfer होता है तो उसके पास में 2 option है यानि management अगर उसका transfer करता है तो उसके पास में 2 option है पहला कि या तो वो straight 11% HR ले ले यानि जैसे वो 10.25% मिलता था अब उसे 11% HR मिलेगा यानि 2200 रुपीज या फिर वो ये कर सकते हैं कि जो उन्हें HR मिलता था 10.25% के हिसाब से पहले यानि 2050 रुपीज जो मिलते थे उसका डेड़ गुना उसका डेड़ गुना वो claim कर सकते है यानि 3075 रुपीज वो rent reimbursement के तोर पे claim कर सकते हैं बस condition ये है कि उन्हें जो rent की receipt है वो show करनी पड़ेगी तो ये दो option है कि या तो straight forward 11% HR ले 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 या जो वो HRA मिलता था उसका 150% वो HRA जो मिलता था उसका 150% वो claim कर सकते हैं subject to production of rent receipt ये information मैंने काफी समय पहले वीडियो के थुरू आपको बताया भी था कि खुद जो बड़े नेताजी है उन्होंने कहा है कि इस बार rent reimbursement का option भी आएगा तो कहिए ना कहिए एक छोटी सी शुरुवात है अच्छी बात है कि आने वाले समय में जैसे जैसे basic पे बढ़ेगी यहां जो इसका percentage है 150% claim का वो भी धिरे धिरे revise हो जाएगा और ये एक amount ठीक ठाक हो जाएगा इसके यह house and dream allowance में आपको बता चुका हूँ इसके अलावा medical aid में कोई खास बड़ोतरी नहीं की गई है क्या कि सारी चीजे कहीं ना कहीं जो 15% का portion है वो दूसरी चीजों में exhaust हो गया होगा इसलिए जादा यहां portion नहीं मिला है medical aid में सिर्फ 155 रुपीज का एक benefit मिला है यानि जो पहले 2200 पर annum मिलता था अब वो 2355 रुपीज पर annum 11 BPS में कर दिया गया है इसके बाद में friends बात करते हैं दूसरे अलग-अलग चीजों के बारे में सबसे पहली नई चीज जो important है कि सब staff को भी GIV CIV का benefit जैसे clerical staff को दिया जाता है वो अब से सब staff को भी दिया जाएगा अगर वो भी GIV पास करेंगे तो एक increment और CIV भी पास करेंगे तो दो increment मिलेगा इसके अलावा privilege leave avail करने के लिए जो पहले 15 days का notice दिया जाता था यानि आप 15 दिन के आपको minimum 15 days का notice देना पड़ेगा उसके बाद आप अपनी privilege leave avail कर सकते हैं उसे अब 10 days कर दिया गया है यानि अब 10 दिन का notice देकर आप अपनी privilege leave avail कर सकते हैं अगर आपने privilege leave sick grounds पे लिया है यानि अगर आपने medical certificate शो करा है बैंक को तो वो spell आपका privilege leave में count नहीं होगा जैसे अभी आप साल में 4 बार privilege leave ले सकते हैं, 4 spell ले सकते हैं, तो अगर आपने sick grounds पे लिया है, जिसमें medical certificate आपने submit किया है, तो आपका वो spell count नहीं होगा privilege leave लेने में. इसके अलावा PL in cashment का benefit start हो गया है, मैं पहले भी बता चुका हूँ, कि अगर किसी की age 55 years या उससे जादा है, तो वो 7 अपनी privilege leave एक साल में in cash करा सकता है, यानि 7 दिन की एक तरह से तनखा ले सकता है, और अगर age 55 से कम है, तो वो 5 दिन की salary को in cash करा सकता है, अपनी PL in cash करा सकता है हर calendar year के साब से, यानि January से लेके December के अंदर, ये PL in cashment LFC के अलावा है, और जो retirement के time पे PL in cash कराये जाती है, उसके अलावा है, अभी retirement के time पे जो PL accumulation होता है, उसमें कोई change नहीं किया गया है, total 270 privilege leave accumulate की जाती है, और retirement के समय 240 privilege leave in cash कराये जाती है, उनमें अभी कोई change नहीं किया गया है, इसके अलावा, sick leave में भी benefit दिया गया है, थोड़ा improvement किया गया है, कि अगर आपकी 30 years की service हो गई है, तो आपको additional 3 महीने की एक तरह से और आपको sick leave दी जाएगी half paper, sick leave में ये होता है कि अभी staff को 18 months की sick leave half paper मिलती है, एक benefit है, इसके अलावा, जिने 24 years हो जाते हैं service में उन्हें 3 महने की sick leave और मिल जाती है, जैसे अगर आप 18 months को 30 से multiply करेंगे, तो यह आएगा 540 days, 540 days के अंदर और 90 days का benefit अभी already है, 24 years की service के बाद में, तो यानि ये हो गया 630 days, अभी आप sick leave 630 days की है, उसमें थोड़ा और benefit किया गया है, कि अगर आपकी 30 years की service हो गई है, तो additional आपको 3 months की, यानि 90 days की और आपको additional sick leave दी जाएगी, ये उन staff के लिए काफी मदद करेगा, जो senior staff है, 50 years की उपर age में, जो service कर रहे हैं, उन्हें और sick leave लेने benefit मिलेगा, प्लस जो female employees है, women employees हैं, वो भी ये sick leave avail कर पाएंगे, अपने बच्चों की देखभाल के लिए, इसमें condition ये लगाई है, कि अगर कोई women employee sick leave avail करते है, अपने बच्चों के sickness पे, तो बच्चों की age up to 8 years होनी चाहिए, यानि अगर बच्चों की age 8 years से जाधा है, तो ये वाला sick leave जो benefit है, वो नहीं मिलेगा, और up to 8 years की age है, तो आपको medical certificate भी देना होगा, अपने बच्चे का, तभी आप जो women employees हैं, वो ये sick leave avail कर सकेंगे, इसके अलावा जो extraordinary leave है, जिसमें आप loss of pay में रहते हैं, किसी भी reason के वज़े से, पढ़ाई के वज़े से, या कोई और ऐसे आपको बड़ी बिमारी हो गई है, कि आपके सारी sick leave खतम हो गई है, और सिर्व आप EOL पे होँआ, मतलब को गालरी नहीं मिल रही है, तो भी आप maximum 90 days की एक बार में EOL ले सकते थे, अब उसे बढ़ाके 120 days कर दिया गया है, साथी एक अच्छा improvement यह है कि maternity leave जो होती है, 6 months की, अब उसे आप दूसरी leave के साथ में continuation में ले सकते हैं, आपको एक दिन के लिए office आने की ज़रुत नहीं है, अगर आपके पास में privilege leave है, तो आप maternity leave पहले लगा दीजिये 6 मैने की, उसके बाद में अपनी privilege leave लगा सकते हैं, combination में दूसरी तरह की leaves के साथ में इसे लगाया जा सकता है, इसके अलावा अगर आपका जो operation हुआ है, जैसे uterus removal का जो operation हुआ है, और अगर आपकी maternity limit exhaust हो होते हैं, तो यानि overall 12 months की maternity leave दी जाती है, तो अगर MTP यानि जो removal का operation हुआ है, miscarriage हुआ है, abortion हुआ है, इन cases में आपको अलग से और 6 weeks की आपको maternity leave grant कर दी जाएगी इन 3 option में, इसके अलावा जो maternity leave है, adoption के लिए भी उसे 6 months से बढ़ा कर 9 months को कर दिया गया है, एक child के maternity leave में women employees के लिए काफी इसमें improvements किये गए है, यह एक अच्छी बात है, और अगर जैसे मालीजे किसी women employee के twin children होते हैं, तो जो 6 months की maternity leave है, उसे बढ़ा कर 8 months कर दिया गया है, इसके अलावा और भी दूसरे options हैं, जो maternity leave के improvements से related हैं, कि जैसे अगर आपके कुछ specific ailments हैं, उन maternity leave grant की जाएगी, subject to वो जो एक specified ailments हैं, जिसकी list यह आगे share कर देंगे, इसके अलावा अगर paternity leave की अगर बात करें, तो paternity leave यानि जो father को child होने पर जो believe दी जाती है, तो paternity leave अब child adoption के case में भी male staff को sanction की जा सकती है, इसके अलावा अगर curfew है, आपके area में riots हो गए हैं, आप कोई natural calamity आ गई है, flood आ गए है, earthquake आ गए हैं, और आप अपनी office नहीं जा पा रहे हैं, तो वो आपका leave treat नहीं होगा, वो absence treat नहीं होगा, मतलब आपको एक अलग से special pay on duty दिया जाएगा और आपकी उसमें चुटी नहीं कटेगी, यह एक development हुआ है, इसके अलावा LFC के अंदर improvement हुआ है, LFC से related भी मैंने आपको पहले बताया था, कि जो 10th BPS है, उसके हिसाब से limit आप यह screen पे उपर देख सकते हैं, दो option है, 2 years का block होता है, 4 years का block होता है, यह सब staff की limit है, और यह clerical की limit है, इनको 11th BPS में नीचे वाली table के हिसाब से improvement कर दिया गया है, kilometers थोड़े बहुत इसके अलावा, employees अपनी car से भी अगर चाहें, तो LFC पे जा सकते हैं, यह option पहले भी था, उसमें जो road के mileage के charges के हिसाब से per kilometer के हिसाब से पैसा दिया जाता था, पहले 6 रुपे पर kilometer के हिसाब से reimbursement होता था, 6 रुपे पर kilometer into total kilometers आपकी जो भी eligibility है, उसके बढ़ा अब उसे स्टाफ है, तो second AC है, और अगर सब स्टाफ है, तो third AC का शताबदी और राजधानी का fare भी आपको दिया जाएगा LFC के अंदर, इसके अलावा जो local sightseeing है, उसमें improvement किया गया है, कि अगर आप उसके bill submit करेंगे, आप कहीं कहीं घुमने गए और local sightseeing के लिए आपने किसी operator से contact किया, उसने आपको उसका bill भी दिया है, तो आप वो bill produce करने पे उसका reimbursement भी ले सकते हैं, और अगर husband और wife दोनों bank पे हैं, तो आप दोनों अपनी अपनी LFC ले सकते हैं, यानि अगर आपने two years का block choose कर रहा है, तो आप एक तरह से हर साल LFC पे जा सकते हैं, first year में husband की LFC हो फिर third year में दुबारा husband ने avail कर ली और fourth year में wife ने avail कर ली, तो इस तरह से individual LFC का benefit भी 11 BPS में कर दिया गया है, साथ ही जो आप trains वगरा book कराते हैं LFC में, उस पे जो GST charge लगेगा, वो इस limit के उपर दिया जाएगा, उसको यह जो limit है, आपको LFC benefit की, उसमें taxes, charges को include नहीं किया गया है, और साथ ही जो राजधानी शताबदी ही, जिसमें dynamic fare system लगता है, तो dynamic fare system में क्या होता है, friends की किराया, जैसे जैसे date नजदीक आती रहती है, travel की, वैसे वैसे उसके अंदर, charge जो fare होता है train का, वो बढ़ता जाता है, तो राजधानी शताबदी के अंदर, अगर dynamic fare system ह उसमें अगर आपको ज़्यादा fare देना पड़ा है, तो वो भी आपको actual जो आपने दिया है, वो भी reimburse किया जाएगा, इसके अलाबा, जो far flung area, जो दूर धराज के areas में, जो लोग staff posted है, उन्हें ये benefit दिया गया है, कि उनकी जो भी place of posting होगी, उससे जब वो nearest railway station पे तो वो जो distance वो travel करेंगे, उसका भी उन्हें additionally pay किया जाएगा, कि यानि अगर कोई गुवहाटी से अपना LFC start करना चाहता है, तो place of work से गुवहाटी आने का भी जो distance है, वो additionally pay किया जाएगा, कोई अंडमान निको बार से, चेनई या कुलकत आ रहे हैं, तो वो additional benefit दिया जा जाने का, अलग से additionally आपको LFC का reimbursement किया जाएगा, इसके अलावा जो pony dolly charges होते हैं, यानि जो कोई केदार नाथ, बदरी नाथ जाते हैं, और खचर के उपर बैट कर यातरा करते हैं, या फिर जो लोग उन्हें हाथ में उठा कर लेके जाते हैं, उसको carry करते हैं, dolly charges जो होत साथी, LFC चूज करने का एक और option दिया जाएगा, जिन staff ने, जो भी staff join करता है, उनसे starting में LFC का benefit पूछ लिया जाता है, या आपको 2 years का block चाहिए, या 4 years का block चाहिए, तो उसे choose करने का option एक और दिया जाएगा, अगर आपको change करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं, इसके अलाव जो भी salary या जो भी income है, pension को मिला कर, वो 10,000 रुपए से जादा है, तो वो dependent नहीं कहलाए जाएगे, अब उस 10,000 रुपए को बढ़ा के 12,000 कर दिया गया है, यानि 12,000 से अगर कम है, तो वो dependent होंगे, अगर 12,000 से जादा income है, किसी भी तरह के source पे, pension को मिला के, तो आपके dependent नहीं कहलाए जाएंगे, इसके अलावा, voluntary succession schemes के अंदर भी एक benefit दिया गया है, उन्हें अपील करने का option दिया गया है, ये बहुत ही, कुछ लोगों के उपर ये benefit applicable है, इसके अलावा, जो deployment policy है, उसमें compensation amount को revise किया गया है, जो 400 रुपीज पर मन दिया जाता था, वो 600 रुपी आने के लिए, तो उसके अंदर भी आपको एक जो breakage charges दिया जाता है, टूट food के जो charges जाता है, उसके अंदर भी revise किया गया है, उसमें declaration basis पे limit कम है, यानि clerical के लिए 1100 रुपीज है और सब staff के लिए 825 रुपीज है, और अगर आप उसका actual receipt लगाते हैं, तो वो reimbursement आपका जादा है, clerical में 1650 रुपीज है और सब staff का 1100 रुपीज है, साथी family definition के अंदर भी कुछ changes किये गए हैं, जो physically, mentally challenged बच्चे होते हैं, staff के, वो अगर उनकी शादी भी हो जाती है, तो भी वो staff के dependent ही कहलाएंगे, subject to income criteria, कि अगर उनके income हो गई है, उस limit से जादा, तो वो dependent नह का contribution रहेगा, bank का, वो भी मैं आपको पहले बता चुका हूँ, staff वही 10% basic pay और DNS allowance को करेगा, जबकि bank इसके अंदर 14% मिलाएगा, और जो आपके NPS account से जो service charges जो कटते हैं बीच-बीच में, अब वो उसे bank ही bear करेगा, वो staff के account से नहीं कटेगा, cycle allowance और washing allowance में भी 50-50 रुपीज का benefit किया गया है, 50 रुपे cycle allowance को बढ़ाया गया है, washing allowance को भी 50 रुपे बढ़ाया गया है, plus split duty allowance को भी 50 रुपे बढ़ा दिया गया है, ये सभी service staff के लिए allowances होते हैं, project area compensatory allowance में भी revision किया गया है, कि अगर किसी की posting, जो large scale के projects होते हैं, जो government designated projects होते हैं, वहाँ ऐसी branches में posting होत export promotion zone, तो उसमें जो project area compensatory allowance है, उसे भी revise किया गया है, साथ ही family के अंदर जैसे कही बार क्या होता है, कि जैसे किसी के parents नहीं है, लेकिन in-laws हैं, या फिर father नहीं है, और mother है, लेकिन father-in-law भी है, तो आप चाहें तो any two of parents आप आप इसमें choose कर सकते हैं, ताकि आपको उसका medical benefit मि मिल सके, यानि चाहें तो आप father-mother को कर सकते हैं, या फिर अपने सास ससुर को कर सकते हैं, या फिर father और सास को कर सकते हैं, या फिर mother और ससुर को cover कर सकते हैं, इस तरह का benefit भी इसमें देना start कर दिया गया है, साथी halting allowance और dime allowance को भी revise कर दिया गया है, यह उसकी limit आपके सामने ह हिसाब से लिमिट है और जो second table है वो 11 BPS के हिसाब से revise कर दिया गया है clerical को लगबग लगबग साड़े 300 रुपए 300 रुपए का revision किया गया है halting allowance में और सब staff को 200 रुपए के असपास revise किया गया है इसके अलावा अगर आप कहीं halting allowance आप किसी किमान लीजे आप कहीं deputation पे जा रहे हैं या किसी काम से जा रहे हैं तो अगर आप आप हालting allowance क्लेम कर रहे हैं तो आप चाहें तो hotel rent की receipt भी देकर उसका reimbursement भी क्लेम कर सकते हैं कि अगर आप कहीं किसी hotel में room लेके वहाँ पे stay कर रहे हैं तो halting allowance जो आपको मिल रहा है वो आप चाहें तो एक तो आपकी limit है जो आपको मिल रही है इसके अलावा अगर आप चाहें तो अपने hotel का rent पे किया है उसकी receipt अगर आप अपने bank में submit करेंगे तो वो भी आपको reimburse होगी subject to sealing जो भी prescribed जो भी sealing होगी वो कितनी होगी वो अभी information आना बाकी है तो up to debt limit आप hotel का rent भी reimbursement bank से claim कर सकते हैं इसके अलावा जो hill and fuel allowance है उसके अंदर भी revision किया गया है इसके हिसाब से ही आप limits देख सकते हैं जिसकी जितना altitude पे यानि height पे posting है मीटर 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 है उसके हिसाब से आप अपना hill and fuel allowance basic पे से linked होता है उतना percent आप ले सकते हैं maximum ये उसके limit है यानि इतना ही हो सकता है maximum आपकी जो hill and fuel allowance है ये उसके limit है साथ ही transfer होने पे जो इधर सुधर सामान shift करने में जो total weight जो allowed होता है इतना आप weight तक का सामान ले जा सकते हैं और इस weight के हिसाब सुझ आपको पैसा मिलता है transportation का उसमें भी revise कर दिया गया है married person और un married person plus sub staff और non sub staff के लिए एक limit आपके सामने screen पर है इसके अलबा performance link incentive financial year 2020-21 से ही introduce की जारी है पहले bank unions ने demand थी कि इसी financial year 2020 से ही performance link incentive का benefit दिया जाए क्योंकि March 2020 को जो balance sheets banks ने publish करी उसमें काफी banks का operating profit था यानि इसका benefit कहीं न कहीं bank staff को मिल सकता था लेकिन ये demand भी bank unions की नहीं मानी गई है और अब जो financial year चल रहा है financial year 2020-21 यानि 31 March 2021 को जब bank का financial year खतम होगा और जो balance sheet sign की जाएगी उसमें अगर operating profit हुआ तो performance link incentive के तहट आपको वो benefit मिलेगा इसके अलावा last में disciplinary actions और procedures से related information है जिसके उपर भी applicable है कुछ staff अगर उनके उपर disciplinary action की कुछ कारवाई चल रही है तो इस screen पर आप वो read कर सकते हैं और अगर कुछ आपको benefit मिलता है तो अब आप इसको समझ सकते हैं तो friends यह था पूरा 11th by-partite document जिसकी information मैंने आपके साथ share करी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please इसे like कीजेगा चैनल को जरूर subscribe कीजेगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजेगा थैंक यू friends for watching this video at Danik.